Hello students, welcome to Little Zoologist. इस lecture में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं कक्षा नौवीं विज्ञान का अध्याय नंबर आठ, गति। lecture में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लिटिल ज़ूलॉजिस्ट चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और lecture को फर्स्ट टाइम देख रहे हो, I would recommend आप lecture पूरा एंड तक देख लो। समझ में आता है lecture, इन्फॉर्मेटिव लगता है तो इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। विश्राम अवस्था क्या है? कोई वस्तु विश्राम अवस्था में तब कहलाएगी जब उसकी स्थिति में एक बिंदु के सापेक्ष कोई बदलाव ना हो रहा हो। अर्थात आप गए एक रेलवे स्टेशन पे, आपको कहीं जाना था, दिल्ली से आगरा जाना है, आप गए रेलवे स्टेशन पे, आप बैठे हुए, आपके सामने एक ट्रेन है वो खड़ी हुई है। तो उस समय क्या हो रहा है कि आपके सापेक्ष यानी कि आपके कंपैरिजन में ट्रेन मूव नहीं कर रही है, ट्रेन की स्थिति में बदलाव नहीं आ रहा है, तो आप कहोगे कि ट्रेन विश्राम अवस्था में है। लेकिन कुछ समय बाद ट्रेन चलने लग जाती है, तो चलने लग गई यानी कि लगातार स्थिति में बदलाव हो रहा है, तो आप कहोगे कि अब ट्रेन कौन सी स्थिति में है, गतिज स्थिति में और गतिज अवस्था में है। ये चीज़ क्लियर हुई। अब वहाँ पे जो एक बिंदु यहाँ पे डेफिनेशन में मेंशन किया हुआ है ना, एक बिंदु वो आप हो उस समय, वो बिंदु बदल भी सकता है, आपकी जगह कोई और भी हो सकता है। गतिज अवस्था के प्रारूप तीन प्रारूप हैं, वृत्तीय गति, रेखीय गति और कंपन गति। वृत्तीय गति यानी कि अगर कोई गोलाकार पथ है उसमें जो गति हो रही है तो उसे आप कहोगे वृत्तीय गति। रेखीय गति यानी कि सीधे पथ में गति हो रही हो। कंपन गति यानी कि दोलन पथ। दोलन पथ कैसा होता है, कुछ ऐसा होता है, उबड़ खाबड़ कह सकते हो आप। नेक्स्ट आता है अदिश राशि और सदिश राशि। अदिश राशि यदि किसी भौतिक इकाई का केवल परिमाण हो, केवल परिमाण हो यानी कि केवल उसकी वैल्यू हो, उसकी वैल्यू हो और उसमें दिशा ना दी गई हो तो उसे आप कहोगे अदिश राशि। जैसे कि एक मीटर, दो मीटर, गिनती काउंट कर लो ना, वहां पे क्या सिर्फ वैल्यू है लेकिन दिशा गिवन नहीं है, तो आप कहोगे वह क्या है, अदिश राशि है। लेकिन जैसे ही उसमें आप साथ में दिशा जोड़ दो, दिशा जोड़ दो, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, कोई सी भी दिशा जोड़ दो, दिशा ना जोड़ो तो आप कोई लोकेशन ऐड कर दो, तो आप कहोगे वह बन जाएगी सदिश राशि। जैसे कि नमन है, नमन एक किलोमीटर गया, अब कहाँ गया एक किलोमीटर हमें नहीं पता, तो हम कहेंगे वह अदिश राशि। लेकिन जब मैं अगर बोलता हूँ नमन एक किलोमीटर उत्तर दिशा की ओर गया, तो वह क्या है, सदिश राशि। इतनी चीज़ क्लियर हुई आपको। नेक्स्ट है दूरी व विस्थापन। दूरी और विस्थापन में क्या अंतर है ये आपको पता होना चाहिए। देखो एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा आपसे कि दूरी विस्थापन में अंतर बताओ, अगर पूछा जाता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मुझे लगता नहीं ऐसी चीज़ें पूछी जाएंगी। लेकिन ये बेसिक्स हैं, ये आपको नहीं पता तो आप कंफ्यूज हो जाओगे आगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको जाना है दिल्ली से आगरा, दिल्ली से आगरा जाना है, मेरा एक student है आगरा में, मान लो उसका नाम है संजू या नमन या दीपांशु, कुछ भी है, मुझे उसके पास मिलने जाना है, उसे पढ़ाने जाना है। मेरे पास दो तरीके हैं। अब मैं हूँ अमीर तो मैं तो जाऊँगा बाय रोड और बाय प्लेन, ट्रेन का तो कोई मतलब नहीं बनता।
अगर बाय रोड जाऊंगा तो बाय रोड में तो बहुत लंबा रूट है, है ना, बहुत लंबा रूट है। या फिर बाय प्लेन जाऊंगा तो समय कम लगेगा और वहाँ का रूट काफ़ी छोटा है। रीज़न क्या है इसका? क्योंकि आप देख सकते हो बाय रूट में घुमा फिरा के जाना है, है ना, बाय प्लेन बिल्कुल सीधा है, क्रॉस करते हुए जाना है, यानी कि न्यूनतम दूरी कौन सी है? By plane. And by route की क्या है, एक्चुअल जो दूरी है, एक्चुअल जो पथ है, वास्तविक जो पथ है वो बाय रूट होगा। इतनी चीज़ क्लियर हुई। तो दूरी क्या है? वह वास्तविक पथ जो वस्तु द्वारा चला गया है दूरी कहलाएगी। लेकिन दो विभिन्न पॉइंट के बीच का जो दो, दो विभिन्न बिंदु है उनके बीच की सबसे कम दूरी, न्यूनतम दूरी को हम विस्थापन बोलेंगे। इतना फर्क समझ में आया? बहुत अच्छे। अब ये मत पूछना कि सर आप दिल्ली से आगरा जा क्यों रहे थे, बता तो दिया था। वैसे मेरा एक student है जिसका नाम है नमन, उस बेचारे को जॉन्डिस हो गया था तो मैं उससे मिलने जा रहा था। नेक्स्ट आता है, ये मैंने आपको बता ही दिया। देखो दूरी विस्थापन के बारे में, देखो दूरी अदिश राशि होगी क्योंकि यहाँ पे डायरेक्शन मेंशन नहीं है, यहाँ पे डायरेक्शन मेंशन नहीं है, लेकिन जो विस्थापन है वह एक सदिश राशि है, वहाँ पे डायरेक्शन मेंशन है। ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए आपको। अगर प्रश्न आता है कुछ इस प्रकार का, गोला गोलाकार पथ हो या वृत्तीय पथ हो, तो आपको किस प्रकार से सॉल्व करना है, यहाँ पे आपको कुछ फॉर्मूले याद होने चाहिए। पहली बात, वृत्त का परिमाप का, परिमाप का फॉर्मूला आपको आना चाहिए। दूसरा, आपको त्रिज्या पता होनी चाहिए वृत्त की, तभी आप इस प्रकार के प्रश्न उत्तर कर पाओगे। नेक्स्ट आगे कुछ एक प्रश्न आने वाला है, उसके थ्रू मैं आपको समझा दूंगा। दूरी विस्थापन में अंतर ये मैंने आपको बता ही दिया था। एक इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रख लो, जो दूरी है, दूरी है वह हमेशा पॉजिटिव होगी, प्लस में होगी, कभी माइनस में नहीं होगी, ना ही कभी ज़ीरो होगी। वहीं अगर विस्थापन की बात कर ली जाए, विस्थापन तो प्लस भी हो सकती है, माइनस भी हो सकती है, नेगेटिव भी। अब आप बोलोगे सर कैसे, तो देखो जरा, ये है ओ पॉइंट, ये है ए पॉइंट, ये है बी पॉइंट, ठीक है। ए से बी तक की दूरी है एक मीटर एंड ओ से ए तक की दूरी भी है एक मीटर। आप गए ओ ए से ओ, आप गए ए से, सॉरी ए से बी गए, ओ नहीं ए से बी गए, तो यहाँ पे आप एक किलोमीटर, एक मीटर चल दिए, बहुत अच्छी बात है। तो ये इस समय क्या है, आपकी जो दूरी और विस्थापन दोनों बराबर है, क्योंकि आप ए से बी गए, खत्म, रेखीय पथ पे गए आप। लेकिन आप फिर बी से ए वापस आ जाते हो, बी से ए आप वापस आ जाते हो, तो एट the and क्या है, अब इन ये दोनों बिंदु थे, इन दोनों के बीच का अंतर क्या हो गया, जीरो हो गया, क्योंकि आप घुमा फिरा के ए पे ही आ गए हो, तो वन माइनस वन हो जाएगा जीरो। वहीं अगर मैं दूरी की बात करूं तो पहले एक मीटर चल दिए, फिर वापस एक मीटर चले, क्योंकि आप एक ही तरफ दोबारा गए, तो यहाँ पे जो दूरी हो जाएगी दो मीटर। लेकिन अगर आप फिर ए से ओ की तरफ जाते हो तो आप उल्टी दिशा में गए, यहाँ पे क्या हो रहा है, पहले ही उल्टी दिशा में गए तो माइनस वन आ जाएगा। क्या आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा, क्योंकि पहले यहाँ पे वैल्यू ज़ीरो हो चुकी है, पहले ही वैल्यू ज़ीरो हो चुकी है, आप यहाँ पे जा रहे हो तो माइनस में वैल्यू आ जाएगी। इतनी चीज़ समझ में आई, विस्थापन और दूरी की कैसे पॉजिटिव नेगेटिव वैल्यू आ रही है। अगर समझ में आ गई तो बहुत अच्छी बात है, इसी बात पे लाइक शेयर कर दो, वैसे तो करना ही पड़ेगा लेकिन अभी भी कर दो। ये प्रश्न देखो, यदि कोई वस्तु अर्ध गोलाकार पथ पर चल रही है जिसकी त्रिज्या 10 मीटर है और यदि प्रारंभिक और अंतिम स्थितियां ए और बी है, तो उस वस्तु द्वारा किया गया विस्थापन, दूरी, समय, दूरी वगैरह बताओ। तो ये आप आराम से कर लोगे, बस यहाँ पे आपको कौन सा फॉर्मूला पता होना चाहिए, अर्ध गोले का परिमाप का, त्रिज्या आपको दी ही गई है, परिमाप में पाई आएगा, पाई की वैल्यू आप ना ही रखो तो अच्छा है। और जो आप मुझे आंसर बताओगे कमेंट में वो आपको बताना है पाई की वैल्यू ना रख के, यानी कि पाई की वैल्यू अगर आप सॉल्यूशन देखोगे ना 3.14 है, लेकिन आपको जो सॉल्यूशन मुझे कमेंट में देना है उसमें पाई की वैल्यू नहीं रखनी है, तो करके बताओ जल्दी से। नेक्स्ट टॉपिक है एक समान गति और असमान गति। एक समान गति का मतलब क्या होता है, यदि कोई वस्तु बराबर दूरी बराबर समय में पूरी करे तो उसे हम बोलेंगे एक समान गति। अब आप बोलोगे सर गति, गति क्या है, तो गति कुछ नहीं है, जब दूरी और समय को बटे में रख दिया जाए तो ये गति बन जाती है। जैसा कि एक समान गति में बोला गया है, बराबर दूरी बराबर समय में पूरी करें। यहाँ पे ये दोनों इसके ग्राफ हैं, इंपॉर्टेंट है। देखो यहाँ पे एक समान गति का है, यहाँ पे भी एक समान गति का है, लेकिन दोनों में थोड़ा सा फर्क है। ये जो ग्राफ है इसे एस टी ग्राफ बोलते हैं। यहाँ पे दूरी दूरी का बता, दूरी और समय का बता रखा है, यहाँ पर गति और समय का बता रखा है। फर्क क्या है, ये तब आएगा जब यहाँ पे गति की बात हो रही हो, कोई चीज़ पहले से चल रही है। ये वाला ग्राफ तब आएगा जब आपको दूरी दी गई हो। अब आप गौर से देखो, सीधी रेखा हमें क्या बता रही है, सीधी रेखा को अगर आप किसी भी पॉइंट पर जो वो करोगे ना, वैल्यू निकालोगे तो सबकी सेम ही आएगी, ठीक है। जो इक्वल इंटरवल होगा वो सबका सेम होगा। वीटी में क्या है, यहाँ पे ये बदल नहीं रहा लेकिन समय बदल रहा है, तो यानी कि जो गति है वो तो सेम है लेकिन समय आपका बढ़ता जा रहा है, ये चीज़ दी हुई है। और आप कह सकते हो समय के साथ साथ गति में कोई परिवर्तन नहीं आ रहा है। नेक्स्ट है असमान गति। उससे पहले एक चीज़ समझ लो, आपने ग्राफ तो बनाया ही होगा, गणित में ग्राफ बनाया होगा, तो ग्राफ कुछ ऐसा होता है, चार खंड होते हैं, लेकिन आपको जो यहाँ पे ग्राफ बनाना है वहाँ पे सिर्फ एक ही खंड का इस्तेमाल करना है, जो कि ये वाला है, पॉजिटिव वाला। ये ऊपर हो जाएगा आपका वाई अक्ष और यहाँ पे हो जाएगा एक्स अक्ष। इतनी चीज़ क्लियर है। असमान गति में क्या होगा, उल्टा हो जाएगा, अलग-अलग दूरी अलग-अलग समय में तय करे जब कोई भी वस्तु, तो उसे हम क्या कहेंगे, असमान गति कहेंगे। असमान गति के दो प्रारूप होते हैं, एक है त्वरण गति, दूसरा है मंदन। त्वरण त्वरण गति में क्या होगा, जब गति बढ़ रही हो, जब गति लगातार बढ़ रही हो तो वो गति को क्या बोलेंगे हम, त्वरण गति। मंदन गति में जब गति लगातार घट रही हो तो उसे हम मंदन गति बोलेंगे। मंदन का मतलब ही यही होता है मंद, यानी कि धीमा पड़ना। अब कंट्रोल कौन करेगा, इसका प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देखो जरा। आपने बाइक चलाई है? नहीं चलाई, कोई बात नहीं, तो मैंने भी नहीं चलाई वैसे तो। तो बाइक में आपको ये तो पता ही होगा ना, ब्रेक होता है, एक्सेलरेटर होता है, क्लच होता है। तो देखो ब्रेक का क्या काम होता है, एकदम से रोकने का। क्लच का क्या काम होता है, जो गति है, जो स्पीड है उसका कंट्रोल करने का। एक्सेलरेटर बढ़ाने का, एक्सेलरेटर से आप गड़ी गति बढ़ाओगे यानी कि त्वरण में ले जाओगे। वहीं मंदन का काम कौन करेगा, क्लच करेगा। क्लच को जैसे ही आप ज़्यादा दबा दोगे तो गति आराम अपने आप घट जाएगी। अब समझ में आया प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से कि कैसे होता है। चाल क्या है, गति दर का मापन चाल कहलाता है। गति की दर का मापन चाल कहलाता है। वस्तु की चाल का उसके द्वारा चली गई दूरी को समय से भाग देकर प्राप्त किया जाता है। फॉर्मूला ये रहा, चली गई दूरी बटा समय, v equal to S बटा टी। यहाँ पे v क्या है, चाल है हमारी, चाल और दूरी। S क्या है, विस्थापन और दूरी, t है समय। और अगर आप आगे बढ़ोगे तो a आएगा, a क्या है हमारा, त्वरण और मंदन। A क्या है, त्वरण और मंदन। त्वरण का कैसे पता चलेगा, a की वैल्यू प्लस हो, मंदन में a की वैल्यू माइनस हो जाएगी। नेक्स्ट है चाल का मात्रक क्या है, मीटर प्रति सेकंड। ये आपको इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। मीटर प्रति सेकंड ये एक स्टैंडर्ड है, लेकिन अगर सेंटीमीटर प्रति सेकंड आ जाए या किलोमीटर प्रति घंटा आ जाए तो आपको उसे घुमा फिरा के किस में चेंज करना है, मीटर प्रति सेकंड में चेंज करना है। इतनी चीज़ का ध्यान रखना। अब ऐसा भी तो कई बार हो सकता है जैसे आसमान चाल हो कि एकदम से पहले गति बढ़ाई फिर घटाई, बढ़ाई घटाई, तब क्या किया जाए। अब यहाँ पे हमें खुद नहीं पता कि करना कैसे है, तो इसका सिंपल सा फॉर्मूला है, कुल दूरी बटे कुल समय। जितनी दूरी चली और जितना समय लगा उससे आप भाग कर दोगे तो औसत चाल आ जाएगी। इसका ये रहा एक प्रश्न करो, किसी वस्तु की चाल का मापन मीटर प्रति सेकंड और किलोमीटर प्रति घंटे में है। यदि आपको दिया हुआ है कि जो वस्तु है 40 किलोमीटर छः पाँच घंटे में पूरा करती है, तो देखो आप सेकंड वाला निकाल सकते हो पार्ट, किलोमीटर प्रति घंटे का निकाल सकते हो, चालीस बटे पाँच कर दो, हो जाएगा, आठ किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा। लेकिन अब मीटर प्रति सेकंड में निकालना है तो उससे पहले आपको किलोमीटर को मीटर में बदलना होगा और घंटे को सेकंड में। तो देखो एक किलोमीटर, एक किलोमीटर में हजार मीटर होते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। वहीं एक घंटे में, एक घंटे में कितने जो, कितने मिनट होते हैं, आप बोलोगे साठ मिनट होते हैं। एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, साठ सेकंड। तो एक घंटे में कितने सेकंड होंगे, छत्तीस सौ सेकंड होंगे। ये चीज़ का ध्यान रखना, छत्तीस सौ सेकंड। ये इन्होंने डायरेक्ट लिख के दे दिया, आपको मैंने प्रॉपर तरीके से बताया कैसे हुआ है, ये इन्होंने ऐसे लिख दिया। एग्जाम में आएगा आपको ऐसे करके सॉल्व कर लेना है। तो फाइनल आंसर क्या आएगा, 2.22 मीटर प्रति सेकेंड। दूसरा ये भी है, इस तरीके से भी आप कर सकते हो, डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर दो, आठ बटे अठारह। अगर आप चाल को मीटर प्रति सेकंड में करना है और मीटर प्रति सेकंड से किलोमीटर प्रति घंटे में करना है तो अठारह बटे पाँच से गुणा कर दो, आ जाएगा आपका। नेक्स्ट है वेग क्या है फिर, वेग में बच्चों कुछ नहीं है, यहाँ पे विस्थापन बटे समय आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दिशा भी दे दी गई है। सेम बात है, बिल्कुल जैसी चाल है वैसी ही वेग होती है, बिल्कुल और कोई फर्क नहीं है, बस थोड़ा सा फर्क है, दिशा गिवन होगी और कुछ नहीं है। जैसे औसत चाल का फॉर्मूला होता है ना, कुल दूरी बटे कुल समय, वैसे ही औसत वेग का फॉर्मूला होता है कुल विस्थापन बटे कुल समय, ये होता है। एक तो ये है। दूसरा फॉर्मूला ये है प्रारंभिक वेग बटे, प्रारंभिक वेग जमा अंतिम वेग बटे में दो। औसत वेग अगर आपको निकालना है, आपको प्रारंभिक वेग दिया होना चाहिए, औसत वेग दिया होना चाहिए, और बटे में फिर दो आप कर ही दोगे, ये औसत है। औसत में यही होता है ना, जितना भी दिया हुआ है उनको जोड़ दो बटे में, जितनी भी संख्या, जैसे पाँच है तो बटे में पाँच कर दो, ऐसा आ जाएगा। प्रारंभिक वेग क्या होता है, जब शुरुआत की गई है, गाड़ी कितने पे चल रही है, तो जो, जो उस समय वेग होगा उसे प्रारंभिक वेग बोलेंगे। दूसरा अंतिम वेग, अब गाड़ी कितने पे रुक रही है, कितने वेग पे रुक रही है, प्रारंभिक वेग को यू से दिखाया जाता है, अंतिम वेग को वी से दिखाया जाता है। इस चीज़ का ध्यान रखना है। बाकी ऐसा ही मात्रक सेम रहेगा, मीटर प्रति सेकंड। वेग का फॉर्मूला मैंने आपको बता ही दिया, और ये एक सदिश राशि होती है। प्रश्न नंबर 8.3 रीड करो, खुद से करना है, बहुत आसान है, ये मैं नहीं समझाऊंगा। अगर डाउट रहता है तो आप मुझे टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे और डिस्कॉर्ड पे पूछ लेना, वहाँ क्लियर कर दूंगा, लेकिन अभी आपको खुद करना है। त्वरण क्या है, त्वरण की ये डेफिनेशन आपको याद कर लेनी है। वेग के समय के साथ परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं, वेग की समय के साथ परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। इतनी चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब देखो, वेग में परिवर्तन बटे में समय, ये सिंपल सा फॉर्मूला है त्वरण का, वेग में परिवर्तन बटे में समय। इसका जो फॉर्मूला है वो है v माइनस you बटे टी। अब यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे एक्चुअली में ये हो रहा है कि त्वरण की बात क्या है, त्वरण हमेशा पॉजिटिव होगा, यानी कि पॉजिटिव होने के लिए क्या होना चाहिए भाई, किसकी वैल्यू ज़्यादा होनी चाहिए, यहाँ पे v की वैल्यू ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि v की वैल्यू ज़्यादा होगी, u की कम होगी, तो ओवरऑल आंसर ऊपर पॉजिटिव में आएगा, फाइनल आंसर हमारा भी पॉजिटिव में होगा। तो ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। त्वरण के केस में जो अंतिम वेग है उसकी वैल्यू ज़्यादा होनी चाहिए और मैं कहूँ पॉजिटिव होनी चाहिए।
वहीं मंदन के केस में क्या होगा, सेम फॉर्मूला है, v माइनस यू बटे टी ही है, लेकिन यहाँ पे फ़र्क क्या है, यहाँ पे जो u है, प्रारंभिक वेग है, उसकी जो वैल्यू है वो ज़्यादा होनी चाहिए, प्रारंभिक वेग की वैल्यू ज़्यादा होनी चाहिए। एंड जो फाइनल आंसर आएगा वो हमारा नेगेटिव में आएगा, मंदन में नेगेटिव में आएगा, ये ऋणात्मक होता है। इसका जो एसआई मात्रक है वो है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। आपको पता होना ही चाहिए क्योंकि ऊपर वेलोसिटी है, ऊपर वेग है, बटे में समय है, तो इसका क्या है, मीटर प्रति सेकंड बटे में समय है तो वही आ जाएगा, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। ये जो प्रश्न है आठ पॉइंट चार, ये आप खुद कर सकते हो, फिर भी समझा देता हूँ मैं। कोई मोटरसाइकिल है जो पहले चालीस किलोमीटर प्रति घंटा से चल रही थी, बाद में साठ किलोमीटर, और कितने समय में करा ये, पाँच सेकंड में। अब यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखो, यहाँ पे समय जो दिया हुआ है इनका वो घंटे में है, लेकिन चेंज कितना हो रहा है सेकंड में, तो आपको सबको अल्टीमेटली किसमें चेंज करना होगा, सेकंड में चेंज करना होगा। अब ऑब्वियस सी बात है, अब जब आप सेकंड में चेंज कर रहे हो तो आपको जो ऊपर है किलोमीटर है उसे मीटर में भी बदलना होगा। तो ऐसे बदल दिया, हज़ार बटे छत्तीस सौ से गुणा कर दिया, आंसर आ गया। सेम इसमें सिंपल फॉर्मूले में पुट करा, आंसर आ गया। कोई डाउट रहता है आप मुझे पूछ लेना। नेक्स्ट है गति का ग्राफीय प्रदर्शन। गति का ग्राफीय प्रदर्शन दो तरीके से किया जा सकता है। दो ग्राफ हैं यहाँ पे एक्चुअली में, एक होता है जिसे हम बोलते हैं एस टी ग्राफ, दूसरा होता है जिसे हम बोलते हैं वी टी ग्राफ। अभी फिलहाल आप पढ़ रहे हो S T graph. S T graph एक समान गति के लिए, जब एक समान गति है तो बिल्कुल सीधी रेखा जाएगी। सीधी रेखा हमें क्या बताएगी कि किसी भी पॉइंट पे आप देखोगे तो आपका जो आंसर है सेम ही आएगा, सबके लिए बराबर बराबर आएगा। यहाँ पे ये नीचे गलत दिया हुआ है, यहाँ पे T two minus T one होना चाहिए। एन सी आर टी पढ़ लेना, आपको क्लियर हो जाएगा। T two minus T one होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे फाइनल माइनस इनिशियल होता है, यानी कि प्रारंभिक, प्रारंभिक जो बाद में आएगा, जो अंतिम आएगा वो पहले, तो अंतिम माइनस प्रारंभिक ऐसा होगा। इतनी चीज़ क्लियर है। एस टी ग्राफ जब असमान गति हो, असमान गति है तो वक्र ऊपर की तरफ होगा, और यहाँ पे जब वक्र ऊपर की ओर है तो यहाँ पे जो गति है वह त्वरित हो रही है, और वक्र अगर नीचे की ओर है तो यहाँ पे गति मंदित हो रही है। इतनी चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए कि कौन से केस में गति त्वरित हो रही है, कौन से केस में गति मंदित हो रही है। एग्जाम में अगर ग्राफ दिया जाएगा तो आपसे यही पूछा जाएगा कि ग्राफ कौन सा है। दूसरी बात आपको ये लिख के बताना होगा कि गति मंदित हो रही है और त्वरित हो रही है, ये सारी चीज़ें। नेक्स्ट है एस टी ग्राफ जब विश्राम अवस्था में, विश्राम अवस्था में क्या हो रहा है कि जो स्थिति में कोई बदलाव नहीं हो रहा, लेकिन समय तो बढ़ रहा है। भाई समय कभी नहीं रुकेगा, समय किसी के लिए नहीं रुकता है, तो समय तो बढ़ता जाएगा लेकिन जो पोजीशन है वो सेम रहेगी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फाइनल we की वैल्यू आ जाएगी ज़ीरो, क्योंकि विश्राम अवस्था में तो कोई चीज़ चल ही नहीं रही, तो फाइनल वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। सिंपल सा लॉजिक लगाओ, आपको सब आ जाएगा।
नेक्स्ट है वेग समय ग्राफ और वीटी ग्राफ। वीटी ग्राफ पे आ गए हम। वीटी ग्राफ जब समान गति हो, समान गति है यानी कि गति एक जैसी है और समय भी सबके लिए बढ़ रहा है, तो यहाँ पे जब समान गति है तो उसमें तो देखो जो आपका त्वरण है और मंदन है उसमें कोई फर्क आएगा ही नहीं, क्योंकि समान गति है, ना तो बढ़ रही है गति ना ही घट रही है। तो V two minus V one, V two और वी वन सेम है तो फाइनल आंसर आपका जीरो आ जाएगा, जीरो मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। नेक्स्ट है, ये एस टी ग्राफ नहीं है एक्चुअली में, ये वी टी ग्राफ है, ये प्रिंटिंग मिस्टेक की मिस्टेक है ये, इससे इसका ध्यान रख लेना। ये है वी टी ग्राफ, असमान गति वी टी ग्राफ के लिए। तो आप देखो सीधी रेखा त्वरण का बता रही है, धीरे धीरे स्पीड बढ़ रही है, इतनी चीज़ आपको समझ में आई, धीरे धीरे स्पीड बढ़ रही है। यहाँ पे होना क्या चाहिए, we to की वैल्यू we one से ज़्यादा होनी चाहिए। अगर we to की वैल्यू we one से ज़्यादा तो फाइनल आंसर पॉजिटिव में होगा, ये मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट है वी टी ग्राफ, अरे यार ये फिर प्रिंटिंग मिस्टेक आ गई, इस चीज़ का थोड़ा सा आपको ध्यान रख लेना है, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है। नेक्स्ट है वी टी ग्राफ विश्राम अवस्था के लिए, तो कुछ इस प्रकार का होगा। यहाँ आप देख रहे हो, ग्राफ से देख लेना ना, ऊपर जो लिखा है उसमें कंफ्यूज मत करना, नीचे ग्राफ देख लेना। वी टी ग्राफ दिया हुआ है तो इसे वी टी ग्राफ बोलोगे आप। यहाँ देखो हर किसी के लिए अलग अलग है, और यहाँ पे ये जो हेडिंग है ये भी अलग है, ये असमान गति के लिए होना था, वी टी ग्राफ असमान गति के लिए, वी टी ग्राफ असमान गति के लिए होना था ये। इतनी चीज़ क्लियर है। ये समान गति के लिए लेकिन मंदित है, समान गति के लिए मंदित है, तो आप देख रहे हो बिल्कुल सीधा धीरे धीरे नीचे गिर रहा है, और सबके लिए ये क्या है सेम आता जा रहा है, A one A two A three सबके लिए सेम आता जा रहा है। समझ में आया इतना? एग्जाम में आएगा ऐसे ही पूछा जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा आपसे। इससे ज़्यादा समझना है तो फिर बता देना, मैं आपको अलग से समझा दूंगा। आसमान गति मंदित हो रही है तो पहले ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे, बस सिंपल सा वही है। लेकिन यहाँ पे ए वन और ए टू सेम नहीं है, ए वन डैश और ए टू डैश सेम नहीं है, क्योंकि आसमान गति है ना, तो कभी बढ़ रहा है, कभी एकदम से घटा, कभी धीरे धीरे घटा, तो ऐसा होगा। इतनी चीज़ समझ में आ गई आपको। नोट, किन्हीं दो समय अंतरालों के बीच का क्षेत्रफल अध ग्राफ में वस्तु द्वारा चले गए विस्थापन को प्रदर्शित करता है। अगर आपको ग्राफ में निकालना है कि विस्थापित कितना किया हुआ है वस्तु ने, तो आपको कैसे निकालना है, दो समय अंतराल के बीच का क्षेत्रफल निकाल लो, आपका आंसर आ जाएगा। इतनी चीज़ क्लियर कर लेना, जैसे कि इस फॉर्मूले में बता रखा है।
S equal to half V two minus V one T two minus T one plus में वी गुणा T two minus T one, ये निकाल लो आप, निकाल लोगे आप, आपका आ जाएगा। अब ये फॉर्मूला किसका बन रहा है, ये क्षेत्रफल का बन रहा है, त्रिभुज के क्षेत्रफल का। ये त्रिभुज के क्षेत्रफल का हो गया इतना, ठीक है, और ये आपको पता ही है किसका है, सिंपल सा है, ऐसे कर लोगे आप। ये प्रश्न कक्षा ग्यारहवीं में इंपॉर्टेंट है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन आपको आना चाहिए। ए और बी वस्तुओं में से कौन सी वस्तु का वेग ज़्यादा है, ये आपको बताना है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे आप खुद देख सकते हो वेग, वेग की वैल्यू जिसकी ज़्यादा आएगी उसका। यहाँ आप देखो, अगर आप मान लो सेम पॉइंट पे निकालो दोनों के लिए, दोनों के लिए जब आप सेम पॉइंट पे निकालोगे ना तो आपको पता चल जाएगा। दोनों स्केल लो और सेम पॉइंट कर दो यहाँ पे और इसका, तो ऑब्वियस सी बात है कि वेग किसका ज़्यादा आएगा, ए का वेग ज़्यादा आएगा बी से। गति के समीकरण, अब गति के समीकरण क्या है, देखो गति हमें निकालनी है तो हमें अगर दूरी दी हुई है, समय दिया हुआ है और त्वरण दिया हुआ है, तो हम उससे दूसरी चीज़ें निकाल सकते हैं। तो इस आधार पे गति के तीन समीकरण हैं, गति के हैं तीन समीकरण। पहला समीकरण क्या है वो देखो जरा। पहला समीकरण है v is equal to U plus A T, U plus A T. V क्या है आपका, वही अंतिम वेग, u है आपका प्रारंभिक वेग, a आपको त्वरण, t, t हो गया समय। निकालो इससे, फिर ऐसे ग्राफ के थ्रू निकाल सकते हो आप। करा क्या, ग्राफ बना दिया, ऐसे चला। तो देखो प्रारंभिक वेग कुछ है इसमें, प्रारंभिक वेग जीरो नहीं है फिलहाल एज ऑफ now, यहाँ पे कुछ तो वैल्यू है उसकी, ठीक है, प्रारंभिक वेग की कुछ तो वैल्यू है। फिर यहाँ बी तक गया, ए से बी तक गया, बी पे क्या हो जाएगा, अंतिम वेग हो जाएगा। अब निकालना कैसे है वो देखो जरा। यहाँ पे हमने ऐसे इसकी शेप बनाई, ऐसे शेप बनाई, तो यहाँ पे अगर हम इस शेप को तोड़ें तो यहाँ पे एक हमें त्रिभुज दिख रहा है, दूसरा चतुर्भुज दिख रहा है। दोनों का क्षेत्रफल जब हम जोड़ देंगे फाइनल हमारा आंसर आ जाएगा। दोनों का जब हम क्षेत्रफल जोड़ देंगे हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। क्लियर है? वेग में बदलाव, समय में बदलाव। वस्तु का त्वरण कितना है, ए है, तो वेग में बदलाव, समय में बदलाव, समय में तो कोई बदलाव हो नहीं रहा है आपका। फाइनल क्या है, जीरो है हमारा, तो आंसर आ गया। T two minus T one हो गया ना, तो टी जो टी टू है वो हमारा फाइनल, टी वन हमारा ज़ीरो है, तो फाइनल हमारा आंसर आ गया है। नेक्स्ट है, I guess आपको अभी भी ये समझ आया नहीं होगा, मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में समझाता हूँ। देखो प्रथम जो गति का समीकरण है वो है v is equal to U plus A T, U plus A T, यहाँ पे त्वरण दिया हुआ है। ग्रा-, ये ऐसा कुछ आपको बनाना है। वी टी ग्राफ आपने बना लिया, ठीक है, वी टी ग्राफ बना लिया, ऐसे ए से बी पॉइंट तक वस्तु गई। यू की वैल्यू कुछ तो होगी, यू की वैल्यू कुछ तो होगी तभी, क्योंकि अगर यू यहाँ से चलता तो यू की वैल्यू ज़ीरो हो जाती, अगर जो वस्तु है ज़ीरो से चलती तो यू की वैल्यू ज़ीरो हो जाती। यहाँ पे गई, ठीक है। तो वेग का फॉर्मूला क्या है? वेग का फॉर्मूला है वेग में बदलाव बटे में समय। वेग में बदलाव क्या होगा? B माइनस ए होगा, यानी कि v माइनस ए हो जाए, v माइनस यू हो जाएगा, बटे में समय t हो जाएगा। अब t two minus T one होता है, टी वन तो ज़ीरो हो गया, टी टू की वैल्यू टी है, तो ये हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ना ए इक्वल टू, ये हो जाएगा, ये कुछ इस प्रकार का बनेगा, A equal to V minus U बटा टी। बस क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, इ-, इसको इधर ले जाओगे और इधर उधर क्रॉस करोगे, आपका आंसर आ जाएगा। अच्छा, एक चीज़ का ध्यान रखना, यहाँ पे सिंपल सा दिमाग लगा लेना है आपको, सिंपल सा लॉजिक कि कोई भी एक चीज़ गिवन हो ना, जैसे कि मान लो आपको v गिवन है, u गिवन है और t गिवन है, तो a निकाल लोगे, या फिर आपको a गिवन है, u गिवन है, v गिवन है, तो t निकाल लोगे। यानी कोई भी तीन चीज़ें गिवन है तो आप एक चीज़ तो निकाल ही सकते हो। दूसरा जो समीकरण है गति का वो ये रहा, वो है s is equal to U T plus half A T square. इससे हमें क्या पता चलेगी? विस्थापन पता चल रहा है। अब विस्थापन निकालना है मुझे। सेम ग्राफ बनाया, ये जो ग्राफ देख रहे हो आप, ग्राफ बिल्कुल सेम बनाया, ग्राफ सेम बनाया। अब विस्थापन मेरा कहाँ से कहाँ तक हो रहा है? यहाँ से यहाँ तक हो रहा है। अगर आप गौर से देखो ए पॉइंट से डी पॉइंट तक मेरा एक्चुअल विस्थापन हो रहा है, है ना। तो इसको कैसे निकालेंगे हम? अब मुझे ऐसे निकालना है तो सिंपल सा है। कुल विस्थापन क्या है? आयत ओ ए डी सी का क्षेत्रफल जमा में डी ए ए बी डी का क्षेत्रफल। अब ओ ए डी सी क्या है? ओ ए डी सी क्या है? ओ ए डी सी ये आयत, इसका क्षेत्रफल, बाकी फिर ये हो गया हमारा, ये हो गया इसका क्षेत्रफल, डी ए बी डी इसका क्षेत्रफल हो गया। इन दोनों का क्षेत्रफल जोड़ दोगे आपका आंसर आ जाएगा। सिंपल सी बात है। अभी नोट में आपको यही बताया था कि बस दोनों के क्षेत्रफल आपको जोड़ देना है, फाइनल आंसर आ जाएगा। तो उसी प्रकार से कराए, कुछ ऐसा कराए ना, तो ये यू हो गया, ये ए है, ये बी है, ये डी सी, कुछ इस प्रकार का बन रहा है, कर लेना। नेक्स्ट वैल्यू पुटिंग करिए, हो जाएगा आपसे u into T plus half T, वही त्रिभुज बन रहा है तो उसका क्षेत्रफल जब हमें आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल एल इंटू बी होता है, त्रिभुज का हाफ, हाफ वो होता है ना, हाफ इंटू में जो परपेंडिकुलर हाइट है एंड जो बेस है उसकी वैल्यू।
हो जाएगा आपका, ऐसे कर लेना, ठीक है। कोई डाउट रहता है पूछ लेना। नेक्स्ट है तृतीय समीकरण। गति का जो तृतीय समीकरण है वो है v square equal to U square plus two A S. तो इसको कैसे दिखाएंगे? इसका सिंपल सा है, कुल विस्थापन क्या है, ओ ए बी सी समलंब का क्षेत्रफल, ओ ए बी सी समलंब का क्षेत्रफल, ये आप देख रहे हो O A B C, O A B C, इसका क्षेत्रफल आप निकाल लोगे, फाइनल आंसर आ जाएगा। कर लिया, आंसर आ गया, बस आ गया। S equal to V square minus U square बटे टू ए, तो फाइनल वैल्यू क्या आएगी, V square equal to U square plus two A S. ये तो सिर्फ फॉर्मूले हैं एग्जाम में जो आएंगे, इसके ऊपर प्रश्न कर लेने हैं आपको। जैसे कि 8.6 में बोला गया है, एक मोटर कार विश्राम अवस्था से चलकर, एक मोटर कार विश्राम अवस्था से चलकर पॉइंट एक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर की त्वरण की दर से 4 मिनट तक चलती है, 4 मिनट तक चलती है। इस मोटर कार द्वारा तय की गई दूरी तथा अंतिम वेग ज्ञात निकालना है। तो आपको तय की गई दूरी निकालनी है, यानी कि विस्थापन और अंतिम वेग, तो आराम से निकाल लोगे आप। आपको ये दे दिया, त्वरण दे दिया एंड आपको 4 मिनट वो दे, समय दे दिया, तो निकालने लोगे। यानी कि आपको ए गिवन है, टी गिवन है, ए गिवन है, टी गिवन है, तो आप आराम से निकाल लोगे। यू आपको पता ही है 0 हो जाएगा, वी निकाल लोगे आप, हो जाएगा। जैसे कि यहाँ गिवन है, यू 0 हो जाएगा, ए आपको गिवन ही है, टी आप निकाल लोगे सेकेंड में, वी निकालना है तो v equal to U plus A T, simple सा फॉर्मूला पुट किया। नेक्स्ट 8.7, कोई रेलगाड़ी ब्रेक लगाने के कारण ब्रेक लग रहा है, अब ब्रेक लग रहा है यानी कि मंदन हो रहा है, मंदन के लिए जो हमारे ए की वैल्यू होगी वो नेगेटिव में होगी, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है ए हमारा नेगेटिव में होगा, 6 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होगा। मंदन अनुभव करती है, 2 सेकेंड रुक जाती है। अब टी कितना है, 2 सेकेंड, तो आपको रेलगाड़ी द्वारा तय की गई दूरी ए दे दिया, टी दे दिया, ए दे दिया, टी दे दिया, निकाल लोगे आराम से, हो जाएगा। वी यहाँ पे फाइनल 0 हो जाएगी, क्योंकि फाइनल वेलोसिटी तो 0 है ना, वेग क्या हो जाएगा 0। जब कोई चीज़ रुक गई है तो उसकी, उसका जो वेग होगा वो 0 होगा, उसका जो वेग होगा वो 0 होगा। बाकी आप यहाँ से निकाल लोगे, हो जाएगा हमारा यू निकल गया, यू निकल गया तो इस फॉर्मूले में एस। तो यहाँ पे एक्चुअली में हो क्या रहा है, आप गौर से देखो इस वाले प्रश्न में, इस प्रश्न में ये हो रहा है कि दो फॉर्मूले लग रहे हैं, पहले v equal to U plus A T, वही उसको रीअरेंज करके लिख दिया, दूसरा है s equal to U T plus half A T square. तो प्रश्न कुछ इस प्रकार के भी आ सकते हैं जिसमें आपको दो फॉर्मूले लगाने पड़ सकते हैं, तीन फॉर्मूले भी लगाने पड़ सकते हैं। एंड यहीं पे क्या होगा कि बच्चे हो जाएंगे कंफ्यूज, बच्चे यहीं पे कंफ्यूज होंगे क्योंकि अगर उन्हें नहीं पता कि दो तीन फॉर्मूले कैसे लग रहे हैं तो हो जाएंगे कंफ्यूज।
आप कर लेना, आपको कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई डाउट रहता है पूछ लेना। लास्ट टॉपिक वो है हमारा एक समान वृत्तीय गति। एक समान वृत्तीय गति, वृत्तीय गति में एक्चुअली में होता क्या है कि यहाँ पे आप गौर से देख रहे हो, यदि कोई वस्तु वृत्तीय पथ में एक समान गति से विचरण करती है तो ऐसी गति को एक समान वृत्तीय गति कहा जाता है। एक समान वृत्तीय गति में चाल में कोई बदलाव नहीं होता, परंतु वेग में लगातार बदलाव हो रहा होता है। चाल में ऑब्वियस सी बात है कोई बदलाव नहीं हो रहा क्योंकि यहाँ पे दिशा नहीं है चाल में, लेकिन वेग में है। अब यहाँ पे आप देख रहे हो वी वन यहाँ पे ये दिशा, वी टू की दिशा ये रही, वी थ्री की दिशा ये रही, वी थ्री की, तो लगातार दिशा में बदलाव हो रहा है। इसका जो फॉर्मूला है वो है v equal to two pi by two pi r बटे टी। टू पाई आर क्या है, ये परि-, परिमाप है बटे में समय। वेलोसिटी निकालनी है, वेग निकालना है, परिमाप बटे समय कर दोगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो बच्चों आज के लेक्चर में इतना ही, होपफुली आपको समझ में आया होगा। कोई डाउट है तो आप मुझे पूछ लेना। बाकी लेक्चर को शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स में ताकि उनका भी कुछ भला हो जाए। चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर अभी तक नहीं किया है, अगर किया हुआ है तो अपने ऑल्ट आईडी से भी सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।